हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हो sanjir Qatar और मैं मोहम्मद संजीर आलम। उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे, खैरियत से होंगे। इस वीडियो में बात करने वाले हैं, आप लोगों की तरफ से पूछे गए कुछ सवालों का जवाब देने वाला हूं, जिसमें pcr test हो गया, visa cancel हो जाता है medical submit hone ke baad, ऐसा क्यों होता है जानेंगे इस वीडियो में। तो चलिए वीडियो को शुरू की जाए। इससे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में जो बेल आइकन है इसको दबाना बिल्कुल ना भूलें।
पहला सवाल शामिल कर लेते हैं जो pcr test के बारे में एक भाई ने लिखा है, मेरा फ्लाइट तेरह नवंबर की है, RT-PCR test भी नहीं कराना है, न Ehteraz ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना है, प्लीज़ ये कंफर्म बताइए। तो आपको बताते चले, कतर आने के लिए pcr test कराना ज़रूरी नहीं है।
Ehteraz के मोबाइल एप्लीकेशन के बारे में बताया गया है, कतर आने के लिए आपको Ehteraz का मोबाइल एप्लीकेशन होना ज़रूरी नहीं है। Ehteraz के वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन करना है या नहीं करना है इस बारे में नहीं बताया गया है। कतर आने से पहले आप Ehteraz के जो वेबसाइट है इस पर रजिस्ट्रेशन करके आइए। इससे फ़ायदा ये होगा, आपने कतर से बाहर जो वैक्सीन लिया है वो वैक्सीन का डेटा आपको Ehteraz के मोबाइल एप्लीकेशन में अपडेट हो जाता है। Ehteraz का जो मोबाइल एप्लीकेशन है कतर में अभी भी हॉस्पिटल में जाने पे दिखाना ज़रूरी है। बाकी आप किसी दूसरी जगह जाते हैं तो Ehteraz का मोबाइल एप्लीकेशन दिखाना ज़रूरी नहीं है। इसलिए अगर आप कतर आना चाहते हैं तो आने से पहले आपको Ehteraz के जो वेबसाइट है इस पर आपको रजिस्ट्रेशन करना चाहिए। यहाँ से अप्रूवल लेके आइएगा तो अच्छा रहेगा। इस बारे में मिनिस्ट्री ऑफ पब्लिक हेल्थ के वेबसाइट पर नहीं लिखा गया है आपको करा के आना है या नहीं करा के आना है, तो बेहतर यही होगा आप करा के आइएगा तो बेहतर रहेगा। दूसरा सवाल शामिल कर लेते हैं जिसमें एक भाई ने पूछा है, सर मेरा मेडिकल होने के बाद visa cancel दिखा रहा है, क्या करें? तो आपको बताते चले, medical submit hone ke baad अगर आपका वीज़ा का स्टेटस कैंसिल हो जाता है तो इसका मतलब यह है आपके जो कंपनी वाले हैं या तो आपके जो स्पॉन्सर है उसने वीज़ा को कैंसिल कर दिया है, इसलिए आपका जो वीज़ा का स्टेटस है वो कैंसिल हो जाता है। medical submit hone ke baad अगर visa cancel होता है तो आपका स्पॉन्सर कैंसिल कर देता है, तभी जाके कैंसिल होता है। visa cancel हो गया तो अब क्या करें, तो आपको जिसने वीज़ा दिया है उससे बात कीजिए, वही आपको बताएगा वीज़ा क्यों कैंसिल किया, किस लिए कैंसिल किया, वही आपको रीज़न दे सकता है भाई। चलिए जान लेते हैं, क्या कतर आने के लिए अभी के वक्त में आपको बूस्टर डोज लेना ज़रूरी है या वैक्सीनेटेड होना ज़रूरी है। तो आपको बताते चले, कतर आने के लिए अभी के वक्त में आपको वैक्सीनेटेड होना ज़रूरी नहीं है, न तो आपको बूस्टर डोज लेना ज़रूरी है। अगर आप वैक्सीनेटेड है तो भी ठीक है, नहीं वैक्सीनेटेड है तो भी आपको कतर आने दिया जाएगा, क्योंकि कतर आने के लिए वैक्सीनेटेड होना ज़रूरी नहीं है, इसलिए आपने वैक्सीन लिया है तो भी ठीक, नहीं लिया है तो भी ठीक। दोस्तों आज की थी ये वीडियो, वीडियो समझ में आए तो वीडियो को लाइक कीजिए। मिलते हैं हम किसी और वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का तहे दिल से शुक्रिया।